हेलो मेरे भाई लोगों, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका आपके अपने चैनल, मेरे चैनल, हमारे चैनल यूट्यूब vee REVIEW पे। दोस्तों आज हम बात करेंगे किस बारे में, आपने थंबनेल जरूर देखा होगा। ऐसी वीडियो यूट्यूब पे सर्च कर लेना आप, जीरो से लेके सौ तक, सौ से लेके एक हजार तक, एक हजार से लेके एक लाख तक, आपको ऐसी वीडियो नहीं मिलेगी जैसी वीडियो ये है। तो अंत तक इस वीडियो में बने रहना। जो चीजें मैं आपको इस चीज में बताऊंगा ना, आप खुद बोलोगे कि हाँ हमने एनालाइज करा है, कभी इस बारे में सोचा नहीं है। खुद इस वीडियो को देख के आप खुद ये बोलोगे कि हाँ ये चीजें हमने भी नोटिस करी है, लेकिन इतना डीपली हमने कभी नहीं सोचा। तो डीपली सोचने का काम तुम्हारे भाई का है, तो तुम्हारा भाई है उस चीज के लिए। तो इस चीज के लिए मैं आपको एक चीज बता देता हूँ, वीडियो को लास्ट तक देखोगे और जो चीजें मैं बोलूंगा उन चीजों को समझोगे तभी समझ पाओगे मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको, ठीक है। अब cricket फिक्सिंग बोलते सब है, cricket फिक्स होता है, बैटिंग फिक्स होती है, मैचेस फिक्स होते हैं, लेकिन प्रूफ किसके पास है? हाँ काफी सारी वीडियोस हैं जिनमें साफ दिखाई दे रहा है कि प्रूफ, जैसे एक ऋषभ पंत की वीडियो है, उसमें एक बॉल वाइड जाती है, वो खुद अपने मुंह से बोल रहा है, कीपर है वो, और अपने मुंह से बोल रहा है अगली बॉल पे तो चौका है, छोड़ना जाने दे, तो अगली बॉल पे तुरंत चौका पड़ता है। तो ऐसे कई सारे अभी cricket फिक्सिंग में पीछे नाम भी काफी सारे लोगों का आया था, धोनी तक इन्वॉल्व था, ठीक है। तो अब मैं बताता हूँ चीजें नोटिस कैसे होती हैं। cricket फिक्स है, आप लोगों ने भी चीजें देखी होंगी, ध्यान से सुनो, एक एक करके बताऊंगा, नोटिस करना। और मेरी बात को अगर एग्री करोगे और आपको लगे कि भाई ने बिल्कुल सही बातें बोली है, तो कुछ नहीं करना, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और टेलीग्राम पे अपने भाई को ज्वाइन कर लेना। अगर आपको लगे कि मैं सही बोल रहा हूँ, अगर लगे नहीं मैं बकवास कर रहा हूँ तो वीडियो रिमूव करके चले जाना मेरे चैनल से, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। देखो सबसे पहला पॉइंट, विकेट गया किसी प्लेयर का, नॉर्मली क्या होता है, विकेट दे दिया जाता है आउट। अगर कोई प्लेयर आउट हुआ और उसके बाद नो बॉल चेक हो रही है, क्यों हो रही है नो बॉल चेक? कई बार आपने नोटिस करा होगा, अगर प्लेयर के आउट होने के बाद एम्पायर नो बॉल चेक करने जा रहा है तो इसका मतलब उस प्लेयर को आउट नहीं कराना था उन्होंने। और कई बार ऐसे केसेस में आपको नो बॉल दिखेगी, वो पैर बाहर दिखा देंगे या हाइट दिखा देंगे या किसी भी चीज की नो बॉल दे देंगे, लेकिन उस प्लेयर को आउट नहीं कराएंगे क्योंकि उस पर पैसा लगा हुआ होता है दुनिया भर का, ठीक है। नोटिस करिए आपने, प्लेयर आउट है और नो बॉल चेक कर रहे हैं, वैसे नहीं होती क्या हर प्लेयर के आउट होने पर नो बॉल चेक होती है? नहीं ना। दूसरा, आपने देखा होगा अगर मुझे किसी को आउट करना है या रन ले रहे हैं, मतलब प्लेयर रन ले रहे हैं, दो क्रीज के बीच में भाग रहे हैं, अगर उन्हें रन आउट करना है तो थ्रो कैसे आएगी? देखो लाइक फॉर एग्जांपल थ्रो कैसे आएगी, ये बॉल है, ऐसे आएगी थ्रो सीधी। अगर उन्हें रन आउट नहीं करना तो थ्रो कैसे आएगी?
ऐसे। सामने प्लेयर है, उसको रन रन आउट करना है तो मैं बॉल ऐसे फेंकूँगा या ऐसे फेंकूँगा? तो मोस्ट ऑफ़ द केसेस में आपने देखा होगा बॉल थ्रो ऐसे फेंकते हैं। तो रन आउट वो कभी होगा ही नहीं, ठीक है? और जब रन आउट उन्होंने कराना होता है तो थ्रो आती है सीधी और स्टंप पे लगती है, ठीक है? और मोस्ट ऑफ़ द केसेस में आपने देखा होगा जब प्लेयर बॉल पकड़ता है और उन्होंने आउट नहीं कराना होता थ्रो ऐसे फेंकेगा वो। इतना मतलब प्रॉपर टाइम दिया जाता है उन्हें रन लेने का, समझ गए? ऐसे और ऐसे, कितना फ़र्क है? नोटिस करी थी कभी ये चीज़? ठीक है, तीसरा, ड्रिंक्स ब्रेक देखते हो? स्ट्रेटेजी टाइम आउट, उसमें होती है सारी चीज़ें डिसाइड, क्या करना है क्या नहीं करना, किस टीम पे मार्केट लोड है, क्या करना है, यहाँ से आउट होना है, यहाँ से रन बनाने है, यहाँ से तेज खेलना है, यहाँ से स्लो खेलना है, अगले ओवर में क्या होने वाला है, अगले ओवर में नो बॉल डालनी है नहीं डालनी है, सारी चीजें फिक्स होती है। ठीक है, अगला, चलते मैच में एकदम से बैट का इशारा करना कि मुझे बैट चेंज करना है, ग्लव्स चेंज करना है, हेलमेट चेंज करना है। क्यों होती है वो चीजें? प्लेयर को मैसेज चाहिए होता है कि भाई मैं यहाँ तक खेल रहा हूँ, इसके बाद मुझे क्या करना है, आउट होना है, आगे रन बनाने हैं, स्लो खेलना है, तेज खेलना है। तो हेलमेट चेंज, ग्लव्स चेंज। अब मेरे कुछ भाई बोलेंगे जो cricket लवर है, नहीं यार ऐसा तो नहीं होता, जेन्युइन क्या पता बैट में प्रॉब्लम हो। हाँ होता है, लेकिन एक मैच में अगर चार चार पांच पांच बार ये चीजें दिख रही हैं आपको और दो दो तीन तीन प्लेयर कर रहे हैं, तो ऑब्वियस है कि सबके बैट खराब हो रहे हैं और सबके हेलमेट में प्रॉब्लम हो रही है। ठीक है, और अगर कोई प्लेयर आके 10 से 12 बॉल का ओवर डाल रहा है, वाइट आ रही है, वाइट आ रही है, फिर नो बॉल आ रही है, फिर छक्का, फिर नो बॉल, फिर वाइट वाइट वाइट, इसका मतलब इतने तगड़े लेवल के पैसे उससे पहुंचे हैं कि आप सोच भी नहीं सकते, क्योंकि ये इंटरनेशनल क्रिकेट्स हैं और इंटरनेशनल लेवल के प्लेयर्स होते हैं, इनको इतनी ज़्यादा प्रैक्टिस होती है कि चलो एक वाइट मान सकते हो आप ओवर में, अगर चार वाइट, दो नो बॉल, फिर वाइट, फिर नो बॉल अगर कोई प्लेयर डाल रहा है तो मोटा पैसा खा के बैठा हुआ वो। ठीक है, क्या आप, अगर मैं आपको बॉलिंग की प्रैक्टिस कराऊं और छह महीने अगर आप बॉल डाल लो ना, तो एक भी नो बॉल नहीं डालोगे आप। और एक ओवर में अगर कोई तीन नो बॉल डाल रहा है तो वो इंटरनेशनल लेवल पे खेल रहा है। ऑब्वियस सी चीज है, खुद कभी दिमाग लगा के देखना इस चीज के लिए। ठीक है, कैच ड्रॉप, कभी कभी क्या होगा आपने देखा होगा, कभी कभी तो स्पाइडरमैन बन जाते हैं, ऐसी कैच इम्पॉसिबल, छक्के में जा रही है, छक्के से लिया है बाहर, कैच हो जाती है। कभी कभी बिल्कुल सिंपल कैच ड्रॉप। कौन? जोंटी रोड्स जैसे प्लेयर जो कैच कभी छोड़ते ही नहीं, वो छोड़ते नहीं है, वो छुड़वाई जाती है दोस्तों। पता होता है उनको कि ये जो सामने बल्लेबाज है जिसकी कैच है, इसके इतने रन बनवाने हैं, यानी कि इसको 60 रन बोला हुआ है तो ये 60 रन बना के जाएगा, 60 रन से पहले अगर इसकी कैच आएगी तो कैच छोड़नी है। ठीक है, ये चीजें ओपनली बता रहा हूँ आपको, तो होप आपको समझ में आएंगी चीजें।
आपने नोटिस करा होगा कई बार दो बड़े प्लेयर खड़े हैं, तीस बॉलों पे पैंतालीस रन की जरूरत है, दो बड़े player like for example Pollard और लाइक फॉर एग्जांपल पोलार्ड मान लो, उसके साथ कोई भी प्लेयर ले लो आप, जेम्स विंस मान लो, दो बड़े प्लेयर खड़े हैं और तीस बॉलों पैंतालीस रन चाहिए, टुक टुक सिंगल सिंगल खाली खाली सिंगल खाली, वो खड़े खड़े मैच को डेड करा गए। लोगों को लगता है अब मारेगा अब मारेगा अब मारेगा, और नहीं मारेगा, समझे आप? ये चीजें होती हैं प्योर फिक्सिंग। जो प्लेयर पंद्रह बॉलों में पैंतालीस मार सकता है वो तीस में चालीस नहीं मारेगा, तीस में पैंतीस नहीं मारेगा। पोलार्ड जैसा बल्ला, क्रिस रसल जैसा बल्ला अगर तीस बॉलों पे अट्ठाईस रन मार के जा रहा है t20 के मैच में, तो ऑब्वियस है, कॉमन सेंस है, दिमाग लगाओ, अंधे नहीं हो आप लोग, ठीक है। या पोलार्ड जैसा बल्ला या फिर रसल जैसा बल्ला या फिर जितने बड़े हिटर हैं, ठीक है, तीस तीस बॉलों पर अट्ठाईस अट्ठाईस रन बना रहे हो, पच्चीस पच्चीस रन, तीस बॉलों पे इकतीस रन, रना बॉल खेल रहे हैं, तो इसका मतलब प्रॉपर आईएमपीएस फिक्सिंग है और प्रॉपर आईएमपीएस उन्हें हुई हुई है और प्रॉपर उन्हें पैसा मिला हुआ है रन ना मारने का और सिर्फ खड़े रहने का, या फिर अपना किला उखड़वा के चले जाएंगे वो लोग। तो ये सामने के सामने हमें आंख लोग आंखों में दिखता है हमें, लेकिन हम फिर भी नहीं समझ पाते इन चीजों को, ठीक है। और बताता हूं आपको, आपने देखा होगा बड़े बड़े प्लेयर आउट हो जाते हैं, आठवें नंबर का बल्ला आके बॉलर जॉर्डन जैसे क्रिस जॉर्डन आखिरी बल्ले आके पचास पचास रन मार के जा रहे हैं। कितनी बॉलों पे? पच्चीस बॉलों पे, छब्बीस बॉलों पे। क्यों? उनके लिए पिच स्लो थी, उसके लिए पिच एकदम से तेज हो जाती है। क्यों हो जाती है? क्योंकि सारा माल वो अंदर कर चुके होते हैं मैच में। उस टीम पे उन्होंने पैसा हटवा के सारा पैसा दूसरी टीम पे लगवा दिया होता है। फिर जो बड़े बड़े प्लेयर होते हैं सबको आउट करवा दिया जाता है, और एक बॉलर जिसने कभी अपने करियर में दस से पंद्रह रन नहीं मारे होते, उससे साठ रन मरवा देते हैं वो पच्चीस तीस बॉलों में। जो माल उधर गया होता है सारा का सारा माल अपने अंडर कर लेते हैं वो पैसा। वो होती है फिक्सिंग, सामने दिखती है जो हमें, जो होती है फिक्सिंग। कई बार आपने नोटिस करा होगा, ध्यान से सुनना, कैच आई किसी प्लेयर की, बड़ा बल्ला खेल रहा है, उसने कैच दी, किसी ने ड्रॉप कर दी, ड्रॉप हो गई, अगली दो बॉलों के अंदर वो दोबारा कैच देता है और वो आउट होके चला जाता है। क्या समझे इसका मतलब? इसका मतलब है उसे आउट होके जाना है, समझे? उसके पास मैसेज आ चुका है कि भाई आ जा वापस। उसने कैच दी, प्लेयर ने ड्रॉप कर दी, लेकिन उसे तो ड्यूटी पूरी करनी है। अगली दो बॉलों के अंदर अंदर वो दोबारा कैच देगा, देता है। नोटिस करिए आपने दस बार देखा होगा अपने मैच में ऐसा, ये एक बॉल पे बच गया वो, अगली दो बॉलों के अंदर दोबारा, दो या तीन बॉलों के अंदर दोबारा कैच देगा और आउट होकर चला जाएगा, क्योंकि उसे जाना ही है, उसे पैसा मिल गया उस काम का, आउट होने का, ठीक है।
अगला ओवर चल रहा है, खेल रहे हैं प्लेयर, ओवर के बीच में अचानक से तीन बॉलें ओवर की हुई है, अचानक से पता नहीं क्या हुआ है, चौका मारा किसी ने, चौके बॉल गई, चौके से बॉल उठाई है, अचानक से क्या हुआ, ड्रिंक्स ब्रेक का मैसेज दे दिया एम्पायर ने। तीन बॉलें बची हैं ओवर की, लेकिन फिर भी ड्रिंक्स ब्रेक। ऐसा कब होता है? जब चीजें रेट ऊपर नीचे भाग रहा होता है, मार्केट लोड ऊपर नीचे भाग रहा होता है, पैसा लग रहा होता है धड़ाधड़, इधर भी ले उधर भी ले उधर उधर ले, फिर उन्हें ब्रेक चाहिए होता है एक मिनट दो मिनट का, चीजों को समझने के लिए क्या करना है यार, यहाँ से करना क्या, उधर भी भर रहे हैं इधर भी भर रहे हैं, कैसे करना है, कैसे निकलना है, कैसे बनाना है पागल लोगों का। तो ये कुछ एक आपको मैंने जीते और जागते एग्जाम्पल दिए cricket फिक्सिंग के, जो आप आंखों से देखते हो, सब कुछ आपको दिखता है, लेकिन फिर भी cricket लवर हो आप, मैं cricket लवर नहीं हूँ, था कभी, लेकिन अब ये सिर्फ एक बिजनेस है, कोई cricket कुछ नहीं होता, सिर्फ बिजनेस है, सिर्फ धंधा है, हजारों करोड़ का सट्टा लगता है इस पे, ठीक है। तो लेकिन सबसे ज्यादा तरस उन लोगों पे आता है जो टिकट लेकर cricket मैच देखने जाते हैं, उनको नहीं पता, उनके इमोशंस के साथ खेला जाता है। और ये बाकी आप खुद समझदार हो दोस्तों। ये वीडियो बनाने का मोटिव सिर्फ इतना है कि जो चीज़ें आपकी आंखों के सामने हो रही होती हैं आप उस पर भी यकीन नहीं करते, ठीक है। फिर आपको लगता है हमारे साथ ये हो गया, हमारे साथ वो हो गया। तो इसीलिए ही मैं एडवाइस देता हूँ आपको और इसीलिए ही मैं समझाता हूँ, हर मैच फिक्स होता है, हर मैच डिसाइड होता है मार्केट लोड पर, जिस टीम पर ज़्यादा पैसा लगेगा उसका हारना निश्चित है, ठीक है। तो ये सपोर्ट करना बंद कर दो कि मैं चेन्नई का सपोर्टर हूँ, मैं आरसीबी का सपोर्टर हूँ और मैं मुंबई का सपोर्टर हूँ या कुछ भी, उनके लिए घंटा फर्क नहीं पड़ता आपके इमोशन से, आपकी फीलिंग से। उनको सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ से मतलब है, मनी भाई, सिर्फ पैसे से मतलब है उन्हें। जिधर पैसा उधर वो, वो जितनी मर्जी बुरी परफॉर्मेंस दे ले, ठीक है, उनको घंटा फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि उनको पता है आप चूतिया हो, वो अगले मैच में आके फिर से पचास रन बनाएगा, आप फिर से बोलोगे यार प्लेयर बहुत अच्छा है, ठीक है। तो उनको खेलना आता है और आपको खिलाना नहीं आता, ठीक है, मतलब सॉरी, उन्हें नाच, उन्हें नचाने का शौक है और आपको नाचना आता है। तो होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी होगी क्या, मेरे हिसाब से अच्छी लगी, लगनी चाहिए, क्योंकि इतने फैक्ट्स और इतनी चीज़ों के साथ, इतनी डिटेल के साथ शायद ही कोई आपको आपका भाई बताएगा। तो अगर वीडियो समझ में आई हो तो अच्छी वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को, और मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। और psl चालू होने वाला है, रेडी हो जाओ जितने भी अपने पंटर भाई हैं। और अगर पंटर नहीं हो आप तो फिर आप दिल से भाई हो और हमेशा रहोगे। इस चीज़ से और इस लाइन से अगर दूर हो तो आशीर्वाद है आपके ऊपर, ऊपर वाले का। और अगर इन्वॉल्व हो इस लाइन में तो इसको सेकेंडरी रखना, प्राइमरी कभी मत बनाना। जय हिंद, जय भारत, लव you all.